तो हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे तीसरे एनिमेशन वीडियो में। और आज के इस वीडियो में हम लोग कंटिन्यू करने वाले हैं पिछले वाले दिन का जो blend tree हम लोगों ने बनाया था उसको हम लोग कैसे कोडिंग से यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो फिर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल ऑन कर दें ताकि हमारे नए आने वाले वीडियोस आप मिस ना करें। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि हम लोगों ने पिछले वीडियो वीडियो में जो कवर किया था। तो जैसे कि ये फ्लोट वेरिएबल रन और इसका यूज़ करके हम लोग इस कैरेक्टर को चला और दोहरा सकते हैं। अब आज की वीडियो में हम लोग कोड का इस्तेमाल करेंगे और इस कोड को लिखने लिख के हम लोग अपने कैरेक्टर को कीबोर्ड इनपुट से कंट्रोल करेंगे। तो कीबोर्ड इनपुट से हम लोग जब कंट्रोल करेंगे तब ये कुछ ऐसा दिखेगा। पहले आइडल, फिर मैं डब्लू दबाऊंगा तो ये चलेगा और डब्लू और शिफ्ट एक साथ दबाने से ये दौड़ेगा। तो इतना ही कंट्रोल है आज के इस छोटी सी वीडियो में और let's just get into it. और सबसे पहले मैं देखना चाहूँगा हमारा जो प्लेयर है उसमें हम लोग एक कंपोनेंट ऐड करेंगे, एक नया script जिसका नाम मैं दूंगा प्लेयर कंट्रोलर। और इस प्लेयर कंट्रोलर को ओपन करने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं दो फंक्शंस है, void start and void update, जो कि unity के बाय डिफ़ॉल्ट फंक्शंस है। तो अभी सबसे पहले मैं यहाँ पे एक एनिमेटर मैं एक एनिमेटर कंपोनेंट को वेरिएबल की तरह यहाँ पे लूँगा जिसका नाम मैं दूंगा एनिम, और फिर मैं इस एनिम को नीचे स्टार्ट पे कॉल करूँगा with the help of get object dot get component function, और इसके अंदर मैं पैरामीटर दूंगा एनिमेटर। और फिर हम लोग इसमें अपडेट फंक्शन में लिखेंगे हमारा जो बेसिक if statement है, जो कि अगर हम लोग डब्लू दबाए जिसका मेन इनपुट होगा इनपुट डॉट गेट की की कोड डब्लू, और हम लोग चाहते हैं कि हम लोग साथ में शिफ्ट भी दबाए तो इनपुट डॉट गेट की की कोड डॉट लेफ्ट शिफ्ट, क्योंकि हम लोग लेफ्ट साइड वाला शिफ्ट दबाएंगे तो फिर क्या होगा ये डिसाइड करेगा ये स्टेटमेंट। तो सबसे पहले हम लोग देंगे debug dot log. Debug dot log क्या करता है, डिबग डॉट लॉग आपको कंसोल पे आप यहाँ पे जो भी स्ट्रिंग पास करेंगे उसका प्रिंट देगा अगर आपका ये स्टेटमेंट ट्रू है। तो फिर डिबग डॉट लॉग में हम लोग पास करेंगे रन, क्योंकि हमारा ये स्टेटमेंट रन करवाएगा हमारे कैरेक्टर को। और एनिम जो कि हमारा एनिमेटर है उसको हम लोग यहाँ पे कॉल करेंगे और हम लोग यूज़ करेंगे एनिम डॉट सेट फ्लोट जो कि एक फंक्शन है। सेट फ्लोट हम यहाँ पे क्यों यूज़ करेंगे, क्योंकि unity पे हमारा जो रन वेरिएबल है वो भी एक फ्लोट वेरिएबल है और इसी को कंट्रोल करने के लिए हमें वहाँ पे वो set <coughs> set float function use करना होगा। सेट फ्लोट क्योंकि ये एक डेसिमल वैल्यू देता है। तो फिर से हम लोग जाएंगे अपने कोड पे और वहाँ पे हम लोग लिखेंगे सेट फ्लोट। तो सेट फ्लोट लिखने के बाद हम लोग उसके अंदर दो वैल्यूज़ पास करेंगे। जैसे कि आप देख सकते हैं दो वैल्यूज़ में एक होगा उसकी बेसिकली उस वेरिएबल का नाम जो कि हम स्ट्रिंग में पास करेंगे, जो कि हम मैंने दिया है रन। और आपको ये ध्यान में रखना है कि कैपिटल स्मॉल आप ध्यान पे रखें। और फिर उसके बाद हम उसका वैल्यू पास करेंगे जो कि हम चाहते हैं इस स्टेटमेंट को ट्रू होने पे वो हो।
तो उसके लिए मैं सबसे पहले दूंगा run comma and then you can see in the drop down that string name and float value. तो फ्लोट वैल्यू में हम लोग पास करेंगे वन एफ, स्ट्रिंग नेम और फ्लोट वैल्यू आप देख सकते हो। तो फिर उसके बाद colon end statement and that is how it is going to run. And after that हम लोग देंगे एक एल्स स्टेटमेंट, और एल्स में हम लोग ये पूरा ही स्टेटमेंट रखेंगे, बस हमें लेफ्ट शिफ्ट नहीं चाहिए तो उसके लिए हम लोग बस एक नॉट का साइन लगा देंगे उस स्टेटमेंट में। फिर हम लोग यही चीज़ दोबारा करेंगे बट फॉर वॉकिंग। और वॉक करने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए कि डीबग डॉट लॉग हम लोग वॉक प्रिंट करें, और हम लोग ये चाहते हैं कि हमारा जो एनिमेशन का जो रन वेरिएबल है वो 0.5 पे आए, ताकि हमारा जो blend tree है वो वॉक एनिमेशन प्ले करे। तो उसके लिए मैं लिखूंगा anim dot set float and उसके बाद अंदर रन कॉमा 0.5 एफ। और at the end we are gonna write the else statement कि अगर ऊपर का कोई भी कंडीशन ट्रू ना हो तो फिर हमारा कैरेक्टर आइडल कंडीशन पे रहेगा, आइडल एनिमेशन प्ले करेगा। और उसके लिए मैं दूंगा डीबग डॉट लॉग आइडल, जो कि हमारा बेसिकली कंसोल पे आइडल प्रिंट करेगा, और मैं दूंगा anim dot set float run and then I am gonna type 0.0 F. Basically वो ज़ीरो वैल्यू देगा उस वेरिएबल को ताकि वो आइडल एनिमेशन प्ले करे। तो इतना ही था हमारा कोड। और अभी हम लोग चलते हैं unity पे और कोड को रेंडर होने देते हैं और देखते हैं प्ले करके कि हमारा एनिमेशन कैसा चल रहा है। तो ये आ गया हम लोग unity पे, और अभी unity पे हमें देखना है कि हमारा script अटैच्ड है हमारे प्लेयर गेम ऑब्जेक्ट के साथ, जो कि है। तो फिर अभी हम लोग अगर प्ले करें तो फिर हम देख पाएंगे कि हमारा कीबोर्ड इनपुट के साथ हमारा एनिमेशन जो है वो चल रहा है। और साथ ही में मैं एक और चीज़ आप लोगों को दिखा देता हूँ, कंसोल ऑन करके मैं दिखा देता हूँ, ये आइडल है इसलिए यहाँ पे आइडल प्रिंट हो रहा है। और फिर मैं वॉक करूँगा तो फिर वॉक प्रिंट होगा, और मैं अभी ये डब्लू दबा रहा हूँ। और फिर उसके बाद अगर मैं शिफ्ट भी साथ में दबाऊंगा तो फिर आप देख सकते हैं कि कंसोल पे भी रन दिख रहा है और हमारा रन एनिमेशन भी प्ले हो रहा है। और आप साथ में ऊपर में blend tree में भी देख सकते हैं कि क्या क्या कि कैसे वो वैल्यूज़ पास हो रहे हैं और कैसे वो वैल्यूज़ चेंज हो रहे हैं। लेकिन हमारा एनिमेशन जो है वो थोड़ा सा एजी टाइप का है, थोड़ा सा रुक रुक जा रहा है ट्रांजिशंस पे। तो उसके लिए हमारे पास एक रास्ता है उसको ठीक करने का, जो कि unity में ही बिल्ड इन है। तो उसके लिए हमें फिर से जाना होगा हमारे कोड पे, और जो anim dot set float function है वहाँ पे आप देख सकते हैं कॉमा देने से दो नए आर्ग्यूमेंट्स खुल जाते हैं, जो कि है फ्लोट डैम टाइम और float delta time. Damp time basically एक एनिमेशन से दूसरे एनिमेशन के बीच में जो ट्रांजिशन का टाइम होता है वो होता है, तो हमें वो सेट करना है, तो फिर हम उस एनिमेशन को स्मूथ कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे दूंगा 0.15 F and time dot for delta time we are gonna use time dot delta time. और अभी यही सेम चीज़ हमें हर एक एनिमेशन के लिए करनी है, और मुझे लगता है 0.5 थोड़ा ज़्यादा हो जाएगा तो हम उसको 0.5 से 0.1 कर देते हैं। और फिर इसी स्टेटमेंट को आप पूरा कॉपी करके बाकी नीचे जो दोनों और स्टेटमेंट्स है वहाँ पे पेस्ट कर दीजिए, तो फिर आपका काम बन जाएगा।
So after doing that we are gonna head back to Unity again and after rendering of the script, और अगर हम लोग प्ले करें तो फिर हमें दिख जाएगा कि कैसे हमारा एनिमेशन जो है वो कि स्मूथली चल रहा है कि नहीं। तो अभी आप देख सकते हैं फिर से आइडल, और मैं अभी डब्लू दबाऊंगा और ये वॉक कर रहा है और रन कर रहा है। और अभी आप देख सकते हैं कि जो एनिमेशन में ट्रांजिशन है रन से वॉक और वॉक से रन और रन से आइडल, ये एनिमेशन जो है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथली चल रहा है क्योंकि हम लोगों ने वो डैम टाइम का यूज़ किया था। तो आज की इस छोटे से वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो फिर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, और अगले वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कि हम लोग कैसे टू डी blend tree use करेंगे। तो फिर उसके लिए आप ज़रूर से ज़रूर हमारा प्लेलिस्ट चेक करें, और या फिर आपको वीडियो ये अभी स्क्रीन पे दिख रही होगी अगर वो वीडियो तैयार है तो। तो आज की वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay bye.